आ, कहा जाता है कि अदब का असर तभी होता है जब वो ज़िंदगी से जुड़ा हो। Jaun Eliya एक फ़िलासफ़र थे, थिंकर थे, स्कॉलर थे, फिर भी उनकी शायरी से हर कोई रिलेट कर सकता था। ज़्यादा मेटाफर्स का इस्तेमाल नहीं करते थे, आसान लफ्ज़ों में, बुलंद लहजे में अपनी बात कहते थे। जॉन मेरे जैसे कम उर्दू पढ़े लिखे लोगों को भी बार-बार डिक्शनरी देखने के लिए मजबूर नहीं करते थे। मतलब मेरी ज़बान में अगर कोई नुक्ता इधर उधर हो जाए या एपिग्लॉटिस का इस्तेमाल कम ज़्यादा हो जाए तो चल जाएगा <laughs> मेरा ख्याल है जॉन की शायरी में। हर उम्र और तबके के लोग जॉन की शायरी में अपनी ज़िंदगी की झलक देख सकते हैं। मसलन आजकल की नौजवान नस्ल को सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ब्रेकअप हैंडल करना। अब जॉन ने उसका एक तरीका बताया, नया एक रिश्ता पैदा क्यों करें हम, बिछड़ना है तो झगड़ा क्यों करें हम। आ, मुझे यकीन है कि जॉन पर घरदारी की कोई जिम्मेदारी नहीं थी, पर अगर मेरे घर में कभी नल टपकता है या बरसात में खिड़की और दरवाजे की कुंडी बंद नहीं होती तो मुझे जॉन बहुत याद आते हैं। कौन इस घर की देखभाल करे, रोज़ एक चीज़ टूट जाती है। जॉन की शायरी में दर्द भी है और एटीट्यूड भी। अब वो कहते हैं, मैं जो हूँ Jaun Eliya हूँ जनाब, इसका बेहद लिहाज कीजिएगा। एक और शेर है इसी तर्ज पे, इलाज ये है कि मजबूर कर दिया जाऊं। अब दर्द देखिए, वगरना यूं तो किसी की नहीं सुनी मैंने। अब पेश खिदमत है Jaun Eliya की खूबसूरत गज़ल Beqarari Si Beqarari Hai. ये उनकी किताब यानी में शाया हुई थी। Beqarari Si Beqarari Hai, वसल है और फिराक तारी है, जो गुजारी न जा सकी हमसे, हमने वो जिंदगी गुजारी। निघरे क्या हुए कि लोगों पर, अब निघरे मेरे से भी जो कम उर्दू जानते हैं उनको बता दूं, निघरे माने होमलेस। निघरे क्या हुए कि लोगों पर, अपना साया भी अब तो भारी है। बिन तुम्हारे कभी नहीं आई, क्या मेरी नींद भी तुम्हारी है। अब इसमें कहियो का वर्ड इतना मीठा लगा मुझे अगले शेर में, उससे कहियो कि दिल की गलियों में रात दिन तेरी इंतजारी है।
हिज्र हो, विसाल हो, कुछ हो, हम हैं और उसकी यादगारी है।
बहुत खूब।
एक महक सिमते दिल, समते दिल से आई है, आई थी, डायरेक्शन ऑफ हार्ट। मैं ये समझा तेरी सवारी है। हादसों का हिसाब है अपना, वरना हर आन सब की बारी है। खुश रहे तू की जिंदगी अपनी, उम्र भर की उम्मीदवारी है। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।